Hello my dears, welcome to our YouTube channel. Please subscribe and share. UP polytechnic entrance exam ki teyari के लिए हम कुछ physics के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस देखने जा रहे हैं। इससे पहले हमने कुछ क्वेश्चंस विद्युत धारा के देखे थे, उसके आगे के क्वेश्चंस आज हम देखने जा रहे हैं। तो प्लीज़ क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए गाइस, अपनी क्लास को स्टार्ट करने जा रहे हैं उसके आगे के क्वेश्चंस। तो क्वेश्चन नंबर दस, लघु पतन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान होगा बहुत अधिक, बहुत कम, तीन एम्पियर, चार एम्पियर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर है बहुत अधिक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, किसी बल्ब से 220 वोल्ट पर टू टू ए की धारा प्रवाहित होती है तो फिलामेंट का प्रतिरोध होगा। तो इसका आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन दिया है 55 ओम, बी ऑप्शन दिया है 110 ओम, सी ऑप्शन है 220 ओम, डी ऑप्शन है 440 ओम। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 110 ओम। क्वेश्चन नंबर बारह, ओम प्रतिरोध वाले एन प्रतिरोध को समांतर क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध होगा। एन आर होगा, एन बटे आर होगा, सी बराबर है आर बटे एन होगा, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है एन पर, एन बटे आर, एन आर पर होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह, एक विद्युत हीटर की कुंडली जिसका प्रतिरोध पचपन ओम है, दो सौ बीस वोल्ट वोल्ट के स्रोत को जो विद्युत धारा लेगा उसका मान क्या होगा? तो हम लोग ओम के नियम से ज्ञात कर सकते हैं, बी बराबर आई आर. तो बी का मान कितना दिया हुआ है 220 वोल्ट और आर का मान दिया हुआ है 55 वोल्ट।
बी बराबर I R. तो आई बराबर क्या हो जाएगा? बी बटे आर. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार एम्पियर। पचपन से 220 को पचपन से भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा? चार एम्पियर। क्वेश्चन नंबर चौदह, किसी चालक के प्रतिरोधकता का मात्रक होता है ओम इनवर्स, ओम प्रति मीटर, ओम प्रति मीटर, ओम मीटर, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर है ओम मीटर। हमारे घरों में जो विद्युत आपूर्ति की जाती है वह है 220 वोल्ट पर दिष्ट धारा, 220 12 वोल्ट पर दिष्ट धारा, 220 वोल्ट पर प्रत्यावर्ती धारा, 212 वोल्ट पर प्रत्यावर्ती धारा। तो इसका राइट आंसर है 220 वोल्ट पर प्रत्यावर्ती धारा। जो हमारे घरों में लाइट यूज की जाती है वो 220 वोल्ट पर आती है, प्रत्यावर्ती धारा होती है, अल्टरनेटिव करंट। क्वेश्चन नंबर सोलह, किसी चालक के छोरों के बीच विभवांतर बी, प्रतिरोध आर एवं प्रवाहित धारा आई के बीच संबंध है बी बराबर I R. A option दिया आई बराबर I R upon B, ये तो हो नहीं सकता। बी बी बराबर है आर और I upon B. C option है आर बराबर बी अपान I, D बराबर है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या है? आर बराबर बी अपान आई। ओम के नियम से निकाल सकते हैं आप। क्वेश्चन नंबर सत्रह, सौ वाट का विद्युत बल्ब 250 वोल्ट के विद्युत मेन से जोड़ा जाता है, बल्ब से प्रवाहित धारा का मान होगा। ए ऑप्शन दिया है 0.1 एम्पियर, बी ऑप्शन दिया है 0.4 एम्पियर, सी ऑप्शन दिया हुआ है zero point two point five ampere, D option दिया है डैश एम्पियर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर है zero point four ampere. Question number अट्ठारह, जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण होते हैं परमाणु, आयन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन।
तो इसका राइट आंसर है इलेक्ट्रॉन। जो धारा प्रवाहित होती किसी चालक में, वो इलेक्ट्रॉनों के कारण ही प्रवाहित हो पाती है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, किसी विद्युत बल्ब पर 220 वोल्ट तथा 100 वाट अंकित है। जब इसे 100 110 वोल्ट पर प्रज्वलित प्रज्वलित मतलब जलाते हैं, तब इसके द्वारा उपभुक्त शक्ति कितनी होगी? पावर पी पी बराबर क्या होता है? आपने लोगों ने सूत्र पढ़ा होगा, उससे निकाल कर हम लोग देख सकते हैं। तो इसके ऑप्शन दिए हुए हैं, सौ वाट, बी ऑप्शन दिया हुआ पचहत्तर वाट, सी ऑप्शन दिया हुआ है पचास वाट, डी ऑप्शन दिया पच्चीस वाट। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? पच्चीस वाट। आप लोग निकाल के कमेंट में ज़रूर बताएँ। क्वेश्चन नंबर बीस, सौ वाट से दो सौ बीस वोल्ट के विद्युत बल्ब के तनु का प्रतिरोध होगा। ओम के नियम से निकाल के देखेंगे हम, तो इसका राइट आंसर है चार सौ चौरासी ओम। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, एक ओम और दो ओम के प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में छः वोल्ट की बैटरी से जोड़ने पर परिपथ में धारा का मान होगा। तो देखिए, जब हम श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तो श्रेणी क्रम में जब प्रतिरोधों को जोड़ते हैं तो एक के बाद एक जोड़ा जाता है। तो एक ओम और दो ओम तो श्रेणी क्रम में तो टोटल कितने ओम? तीन ओम हो जाएँगे। और बी का मान दिया हुआ छः वोल्ट, तो बी बराबर I R से लगाएँगे तो आई बराबर क्या बी अपॉन are, यानी कि तीन, यानी कि दो वोल्ट, दो एम्पियर है। इसका राइट आंसर क्या होगा? दो एम्पियर। ओम के नियम का गणितीय रूप है पी बराबर I R, I बराबर बी अपॉन are, आई बराबर आर अपॉन बी, या डी अब डी बराबर डी ऑप्शन दिया हुआ आई बराबर बी प्लस are. तो इसका राइट आंसर है आई बराबर B upon R. Question number तेईस, किसी कुंडली का प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए सूत्र है बी बराबर I R. तो आर बराबर क्या होगा? बी बी गुणते I, R बराबर बी ऑप्शन दिया हुआ, आर बराबर I upon B, C option दिया हुआ है B upon I, D option दिया हुआ है आर बराबर बी माइनस वन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर है आर बराबर बी अपॉन आई।
क्वेश्चन नंबर चौबीस, किसी परि, विद्युत परिपथ में एकांक धनावेश को दो बिंदुओं के बीच स्थानांतरित करने में जो कार्य करना पड़ता है वह निम्नलिखित में किसका मापक है? विद्युत धारा का, विभवांतर का, शक्ति का, प्रतिरोध का। इसका आंसर, राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर है विभवांतर का मात्रक है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, एक एम्पियर बराबर होता है एक जूल प्रति सेकेंड के, एक जूल प्रति कूलाम के, एक जूल, एक वोल्ट प्रति कूलाम के और एक वोल्ट एक कूलाम प्रति सेकेंड। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर है एक कूलाम प्रति सेकेंड के। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, किसी चालक में प्रवाहित धारा के लिए ओम का नियम लागू होता है जब चालक का ताप अचल रहता है, बी ऑप्शन है जब चालक का ताप चर रहता है, सी ऑप्शन है जब चालक के सिरों के बीच विभवांतर अचर हो रहता है, डी ऑप्शन है जब चालक के सिरों के बीच विभवांतर चर रहता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर है जब चालक का ताप अचर रहता है। ऑप्शन नंबर ए सही है। तो चलिए गाइस, अपनी क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर ज़रूर करें और आगे की क्लास हम लोग नेक्स्ट डे देखते हैं। Bye bye, take care.